नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे क्लास टेन SOCIAL SCIENCE सामाजिक विज्ञान की ANSWER KEY। सॉल्व्ड है, मतलब हमने इसको करवा दिया है आपको सॉल्व। बस आपको अभी इन्हें समझना है और साथ-साथ ये भी देखना है कि कितने प्रश्न आपके सही हैं और जितने मार्क्स बने मुझे बताइएगा ज़रूर। साथ में ही आपको बता दें कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट है जिसमें सभी लेसन्स की बहुत ही बेहतरीन, बहुत मेहनत के साथ तैयार की गई वीडियोस हैं। आप उनका भी फ़ायदा उठा सकते हैं, उसे भी एक बार ज़रूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले पंद्रह क्वेश्चन हैं एक एक मार्क्स वाले, जिसमें से पहला क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा स्थल की, हड़प्पा स्थल की खोज किसने की? तो इसका सही आंसर है हड़प्पा स्थल की है, तो इसका सही आंसर है दयाराम साहनी। जबकि बहुत सारे बच्चे जो हैं यहाँ पर दसवीं क्लास के गलती कर गए हैं और वो राखलदास बनर्जी लिख गए, लेकिन सही आंसर है दयाराम साहनी। दूसरा है इस्लाम की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर है हजरत मोहम्मद, पैगंबर हजरत मोहम्मद ने इस्लाम धर्म की स्थापना की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, ज्वारीय ऊर्जा को किस प्रकार के संसाधनों में रखा जाता है? यहाँ पर आ, पूरा दिन ही कसम कसम चलती रही कि इसका कहीं क्या आंसर आना चाहिए। आ, ना तो ज्वारीय ऊर्जा यानी कि जो ज्वार भाटे से उत्पन्न होती है ऊर्जा उसे ज्वारीय ऊर्जा कहते हैं, ना तो ये मानवकृत कृत है, ना ही गैर पुनर्चक्रण, क्योंकि ये पुनर्चक्रण है, बार बार बनती है। लेकिन अब सवाल आ जाता है कि है कौन सी? देखिए अजैव हो सकती है क्योंकि प्राकृतिक है, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है पुनः पूरित। यहाँ पर जो प्रतिपूरक है, आप इसे टिक भी करते हैं तो आंसर तो सही जाएगा, आंसर सही आ जाएगा, लेकिन सही शब्द जो यहाँ पर आना चाहिए वो पुनः पूरित होना चाहिए। क्योंकि आपकी टेंथ की बुक में तो नहीं है भूगोल में, लेकिन यही लेसन एट्थ क्लास में भी है, जहाँ हमने फिर वो सारा लेसन एक बार फिर से रीड किया और रीड करने पर पता चला कि जो नवीन करणीय संसाधन होते हैं, क्योंकि नवीन करणीय संसाधन है, उन्हें पुनः पूरित भी कहा जाता है। तो इसीलिए जो शब्द यहाँ पर प्रतिपूरक लिखा है, असल में ये पुनः पूरित है और यही सही आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार कि निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती है? तो इसका सही आंसर है झारखंड, क्योंकि उड़ीसा, राजस्थान और झारखंड में काली मृदा नहीं पाई जाती। सही आंसर आ जाएगा गुजरात। तो निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? गुजरात में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संरक्षण रणनीति में समुदाय की भागीदारी प्रत्यक्ष रूप से शामिल नहीं है? देखिए, संयुक्त वन प्रबंधन में भी आसपास का समुदाय शामिल होता है। बीज बचाओ आंदोलन में भी लोगों की पूर्ण भागीदारी थी। चिपको आंदोलन में बहुत बड़े दावे पर भागीदारी थी। मातृ जो ये वन्य जीवन अभयारण्य की सीमांकन, यानी कि कितनी सीमा में कितने क्षेत्र में आएगा, सिर्फ यहाँ पर लोगों की भागीदारी नहीं होती, ये अधिकारियों का कार्य होता है। तो इसलिए सही आंसर आएगा वन्य जीवन अभयारण्य का सीमांकन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर छः है, पृथ्वी की सतह का कितना भाग पानी से ढका है? इसका एग्जैक्टली और सही आंसर है लगभग तीन बटा चार, जो कि आपकी बुक में भी है। उसके बाद है, श्रीलंका की जनसंख्या में सबसे बड़ा हिस्सा किस समुदाय का है? तो इसमें सही आंसर है सिंहाला, यानी कि सिंहली जो लोग हैं वो सबसे अधिक हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, भारत में शक्ति साझाकरण तंत्र में सीधे तौर पर क्या शामिल नहीं है? शक्ति साझाकरण मतलब सत्ता की साझेदारी में न्यायपालिका है, कार्यपालिका है, विधानपालिका है, परंतु नहीं है तो क्या नहीं है? उद्योग। तो इसलिए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा उद्योग। नेक्स्ट है, सामाजिक मतभेद में अंतर क्यों उत्पन्न होते हैं? तो इसका सही आंसर आ जाएगा जाति, धर्म, भाषा, यानी कि उपरोक्त सभी। ये सभी कारण बनते हैं, ये सभी कारण बनते हैं जो ये बताते हैं कि सामाजिक मतभेद हैं, लोग अलग-अलग हैं, तो इसका आएगा उपरोक्त सभी। उसके बाद नेक्स्ट है, मानव विकास रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो ये UNDP, United Nations Development Programme, इसके द्वारा इस रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है। नेक्स्ट है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के दो प्रमुख शहर। तो इसके दो प्रमुख शहर जो हैं आप लिख सकते हैं हड़प्पा एक तो, दूसरा मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा, बनावली, कुछ भी लिख सकते हैं, बहुत सारे हैं। आ, उसके बाद सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? इसका सही आंसर है नर्मदा नदी पर, गुजरात राज्य में। नेक्स्ट है, समवर्ती सूची में विषयों पर, मतलब जो समवर्ती सूची के विषय हैं उन पर कानून कौन बनाता है? तो इसका सही आंसर है केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाती हैं और ये विषयों की संख्या जो है मूल रूप से सैंतालीस है। आगे पितर सत्ता क्या है?
ऐसी वंश परंपरा जो पिता के बाद पुत्र और पुत्र से पौत्र और पौत्र से प्रपौत्र में चले, उसे पितृसत्ता बोलते हैं। यानी कि ऐसी वंश परंपरा जो पिता से पुत्र, पुत्र से पौत्र, पौत्र से प्रपौत्र में चलती है। नेक्स्ट है what are the three sectors of economic activity. तीन सेक्टर कौन से हैं? प्राइमरी यानी कि प्राथमिक, फिर द्वितीयक, फिर तृतीयक। जो प्राथमिक है वहाँ प्राकृतिक उत्पादों को लिया जाता है, द्वितीयक में प्राथमिक उत्पादों को के रूप बदल दिए जाते हैं और तृतीयक जो है सेवाओं का सृजन करता है। इस प्रकार से ये सभी जो हैं पंद्रह क्वेश्चन एक एक मार्क्स के हैं। अगर आप इनके भी सही उत्तर देते हैं तो आप जो है पंद्रह मार्क्स अर्जित करेंगे, अर्थात पास हो जाएँगे। उसके बाद है short answer type, very short answer type questions, और इन क्वेश्चंस के बारे में हम बताना चाहेंगे आपको कि इतिहास के भी हमने बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं करवाए हुए हैं, उसकी वीडियोस बनाई हुई हैं, आपके लिए बहुत काम आने वाली हैं। तो वैदिक दर्शन होता है मतलब जो अपना हिंदू धर्म है, इसके स्रोत बताने हैं कि मुख्य स्रोत क्या है। इसका वेद आ जाएगा, वेद आ गया, उसके बाद आ जाएगा इसका पुराण, नेक्स्ट आ जाएगा आरण्य, ब्राह्मण ग्रंथ और उपनिषद भी जरूर लिखना क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये सभी जो हैं वैदिक दर्शन के प्रमुख स्रोत हैं। यानी कि अगर हमें वैदिक धर्म की, जिसे हम हिंदू धर्म के रूप में जानते हैं, उसकी जानकारी लेनी हो तो हम क्या-क्या पढ़ें, तो हमें क्या पढ़ना होगा? उसके प्रमुख स्रोत वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद, पुराण, ये सब। नेक्स्ट है संघीय व्यवस्था में सरकार किस प्रकार की होती है। बहुत आसान है और समझना है आपको। जब सत्ता का बंटवारा विभिन्न स्तरों पर हो, जब सत्ता का बंटवारा विभिन्न स्तरों पर हो, स्तर मतलब केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार, तो ये संघीय सरकार कहलाती है। ये आमतौर पर दो और कई जगह आजकल जो है वो तीन, तीन स्तरों पर होती है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकारें। जो स्थानीय सरकारें होती है फिर वो आगे दो भागों में बढ़ जाती हैं, ग्रामीण और शहरी। आगे है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रति व्यक्ति आय, ये क्यों जरूरी है मापना। प्रति व्यक्ति आय अगर हम देखें ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? ज़्यादातर जो देश हैं वो प्रति व्यक्ति आय को ही मेन साधन क्यों मानते हैं? क्योंकि देखिए अगर हमें कुछ देशों में कंपैरिजन करना है, मतलब अगर हमें तुलना करनी है कि एक देश की जो आमदनी है वो दूसरे देश से कितनी अधिक है या लोगों का जो जीवन स्तर है वो अलग-अलग कैसे है, तो इसके लिए हमें प्रति व्यक्ति आय ही मापनी होगी, जिसे हम आमतौर पर डॉलर के रूप में लेते हैं। समझा रही है ना कि हम मानव विकास सूचकांक को में प्रति व्यक्ति आय एक महत्वपूर्ण मानदंड क्यों मानते हैं, क्योंकि इसके जरिए ही विभिन्न देशों की का तुलनात्मक अध्ययन हो सकता है कि एक देश दूसरे देश के मुकाबले लोगों का आर्थिक विकास कितना अधिक है, ठीक है ना। तो तुलना के लिए इसे महत्वपूर्ण मापदंड जो है वो माना जाता है और ये किसमें होता है, ये डॉलर्स में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मध्यकाल में भारतीय किसानों की स्थिति कैसी थी? देखिए, किसान एक सिंपल सी बात करें तो किसानों की स्थिति तो लगभग खराब ही रहती है। आ, उस समय समाज का बहुत बड़ा वर्ग जो था वो किसान था और पूरे समाज के भरण पोषण की जिम्मेवारी भी किसानों पर थी। किसान आमतौर पर दो भागों में बटे हुए थे, खुद काश्त जो स्वयं की भूमि पर कृषि करते हैं, पाई काश्त जो दूसरे गांव में जाकर कृषि करते हैं। इसके अलावा मुजरियान भी थे जिनके पास अपनी कोई भूमि नहीं थी, वो किसी भूस्वामी के यहाँ खेती करते थे। दशा शोचनीय थी, भारी भरकम कर चुकाने पड़ते थे। इसके अलावा अन्य सहयोगी थे जैसे कारीगर, बढ़ई, नाई, चर्मकार, लोहार, माली, ये भी ग्रामीण समुदाय का एक महत्वपूर्ण हिस्सा थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बीस है, प्राकृतिक संसाधनों का क्या महत्व है आ, और ये इनका संरक्षण करना क्यों जरूरी है। देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि प्राकृतिक संसाधन क्यों बचाए जाने चाहिए। सबसे पहले तो हमें महत्व बताना होगा। जो किसी भी देश की संपत्ति है, प्राकृतिक संसाधन जो हैं वो क्या होता है, किसी भी देश की संपत्ति है जो उसे प्रकृति ने दिया है, जो उसे कुदरत ने दिया है, और ये किसी देश के आर्थिक विकास का आधार बनते हैं। पहले आप क्या लिखोगे, यहाँ पर दो हेडिंग बनेंगे। एक हेडिंग में तो आप लिखोगे प्राकृतिक संसाधनों का महत्व, फिर आप उसमें लिखोगे लगभग दो तीन पॉइंट, फिर आप लिखोगे संरक्षण करना क्यों आवश्यक, ठीक। तो दो हेडिंग आगे फिर उसमें भी आप दो तीन पॉइंट लिखोगे। तो पहले आप बता दो कि प्राकृतिक संसाधन जो हैं वो क्या करते हैं, किसी भी देश के आर्थिक विकास का आधार है, ये बहुत बड़ा महत्व है। प्राकृतिक संसाधनों से किसी भी देश की आर्थिक स्थिति का पता लगाया जा सकता है और ये प्राकृतिक हैं, इसीलिए ये मतलब हमारे को किसी भी प्रकार का नेगेटिव इफेक्ट यानी कि किसी भी प्रकार की हानि प्रदान नहीं करते। आ, लोगों को रोज़गार देने के लिए, देश का औद्योगिक विकास करने के लिए भी आर्थिक मतलब प्राकृतिक संसाधनों का होना ज़रूरी है। अब बात आ जाती है कि संरक्षण करना क्यों आवश्यक है, क्योंकि जो हमें प्राकृतिक संसाधन मिले हैं, ये एक लिमिट में मिले हैं। मतलब एक समय के बाद अगर हम इनका बहुत अधिक प्रयोग करते चलते हैं तो एक समय के बाद ये अपने आप ही ख़त्म होने लगेंगे और ऐसे में हमें इन्हें बचाने के लिए, ताकि भावी पीढ़ियों के लिए भी बचे रहें, हमें इनका संरक्षण करना आवश्यक है। ठीक है, बहुत ही अच्छा पॉइंट, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। दूसरा, सतत पोषणीय विकास के लिए भी संसाधनों का संरक्षण जो है वो आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीबों के लिए स्वयं सहायता समूह के पीछे जो मूल विचार है वो क्या है? मतलब स्वयं सहायता समूह के उद्देश्य क्या है, ये क्यों बनाए गए, ये बात है यहाँ पर। तो देखिए, असल में पहले हम ये बताएँगे कि स्वयं सहायता समूह पंद्रह बीस लोगों का समूह होता है जो नियमित रूप से मिलते हैं और बचत करते हैं, आवश्यकता पड़ने पर ये ऋण भी ले सकते हैं। अब उद्देश्य की बात करें तो इससे आ, मतलब मूल विचार क्या है कि इसके कारण लोग ना अपनी छोटी मोटी ज़रूर पैसे की ज़रूरतों को आसानी से पूरा कर सकते हैं और किसी भी प्रकार के शोषण से बच सकते हैं। दूसरा, ग्रामीण क्षेत्र में गरीब संगठित हो सकें इसलिए भी स्वयं सहायता समूह बनाए गए। तीसरा, गरीब लोगों को स्वावलंबन की ओर लेके जाता है। और जो लोगों ने मतलब किसी भी व्यक्ति को जो पैसे मिलते हैं उससे वो कोई छोटा मोटा रोजगार कर सकता है। रोजगार करेगा तो क्या होगा, स्वावलंबी बनेगा। फिर ये भी मूल विचार इसके पीछे है कि महिलाओं को एक ऐसा मंच मिल सके जिस पे वे अपने स्वास्थ्य, पोषण और घरेलू हिंसा पर चर्चा कर पाएँ, यानी कि अपनी समस्याओं को डिस्कस करके दूर करने का उपाय ले सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाज में सामाजिक भेद क्यों उत्पन्न होते हैं? यानी कि समाज में बहुत सारे भेद हैं, उनका कारण क्या है? उनका कारण यही है, सांप्रदायिकता बहुत बड़ा कारण है। जो आज हमारे समाज में राजनीतिक दल, नेता लोग क्या कर रहे हैं, लोगों को धर्म के नाम पर भड़का रहे हैं, सामाजिक भेदभाव के नाम पर भड़का रहे हैं, जिसकी वजह से लोग लड़ रहे हैं, अपना नुकसान कर रहे हैं। दूसरा, सामाजिक भेद क्यों उत्पन्न होते हैं? आमदनी की वजह से। मान लीजिए एक किसी परिवार की आमदनी बहुत अच्छी है और किसी की बहुत कमज़ोर है, तो वो क्या होगा? सामाजिक भेद अपने आप नेचुरली उत्पन्न होंगे। तीसरा, शिक्षा भी एक बड़ा कारण हो सकता है, क्योंकि आज जो बहुत अधिक शिक्षित व्यक्ति हैं वो कम पढ़े लिखे या अनपढ़ लोगों से दूरी बना कर रखते हैं, ये भी सामाजिक भेदभाव का एक कारण है। अब बात करते हैं कि भारत में सामाजिक व्यवस्था के पतन के क्या कारण हैं। ये क्वेश्चन अगर हम सोच के लिखें तो बहुत ही बेहतर, बहुत बहुत ज़्यादा बेहतरीन लिख सकते हैं। देखिए पॉइंट्स की बात करते हैं, इतने बढ़िया पॉइंट्स हैं इसके अंदर।
कि देखिए कुछ महान पुरुषों की वजह से जाति प्रथा, क्योंकि जाति प्रथा आमतौर पर क्या रही है, हमारे समाज के माथे पर एक कलंक। तो जाति प्रथा अब खत्म हो चुकी है, पतन की ओर है। पतन के कारण क्या है, क्यों खत्म हो गई? देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन है, अगर हम सोच के लिखें तो बहुत ही अच्छा लिख सकते हैं। और पतन क्यों, अब देखिए नंबर एक तो यही है कि बहुत सारे महान पुरुष जैसे ज्योतिबा फुले, अंबेडकर, नारायण पेरियार थे, नारायण थे, इनकी वजह से जो था सामाजिक जो सीढ़ी में निचले पायदान पे लोग थे उन्हें ऊपर लाया गया और वो जाति भेदभाव जो था वो कम होने लगा। नेक्स्ट आ जाएगा कि क्यों बदलाव आए हैं, मतलब क्यों पतन हुआ। तो दूसरा पॉइंट इसमें शहरीकरण आ सकता है, क्योंकि आजकल शहरों में क्या होता है, अलग अलग स्थानों से लोग आकर बस जाते हैं और किसी को किसी की जाति के बारे में कोई जानकारी नहीं होती, तो वो भी इस कारण भी जाति जो है पतन की ओर है। साक्षरता और शिक्षा का अपना ही एक रोल है। शिक्षित युवा जो होता है वो जाति प्रथा में विश्वास ही नहीं करता। फिर व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता, आज के समय में कोई भी व्यक्ति जो उसे ठीक लगे वो व्यवसाय अपना सकता है, इस वजह से भी जाति प्रथा का पतन हो पाया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि लास्ट भी है। राजस्थान में छत पर जल संचयन क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों? देखिए नंबर एक तो यही कि राजस्थान में पीने योग्य जल की बेहद कमी है, इसीलिए जल संचयन किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन इसमें दूसरा पॉइंट क्या आ सकता है, दूसरा यही आएगा कि जो यहाँ पर पानी की उपलब्धता है वो अच्छे से हो सके, सभी लोगों को पानी मिल सके, इस वजह से भी जल का संरक्षण किया जाता है। तीसरा, क्योंकि वहाँ पर अधिक वृक्ष नहीं है, झाड़ियाँ हैं, तो उनको भी जो है उस जल संरक्षण की सहायता मिल सकती है। तो क्योंकि पानी की कमी है, नेचुरली पीने के पानी की कमी है और खेती से जुड़े कार्यों का करने के लिए पानी की कमी है, इस वजह से जो राजस्थान में की छतों पर जल संचयन किया जाता है वो बेहद महत्वपूर्ण है। उसके बाद भारत में वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के कारण, यानी कि आज देखिए भारत में आमतौर पर जो हमारी विभिन्न प्रकार की वनस्पति जात है, प्राणी जात है, वो कम होते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि एक तो हम जंगलों का बहुत ज़्यादा शोषण कर रहे हैं, हर रोज़ जंगलों को काटा जा रहा है। दूसरा है कृषि विस्तार, जंगल काट के वहाँ पर खेती शुरू कर दी गई, इस वजह से भी वनस्पति जात और प्राणी जात का ह्रास हो रहा है। बहुउद्देशीय परियोजनाएँ, जैसे कि बड़ी बड़ी नदी घाटी परियोजनाएँ शुरू होने की वजह से बहुत अधिक वनों का सफाया किया गया, जिस कारण वनस्पति जात और प्राणी जात दोनों का ह्रास हुआ। खनन खनन के लिए क्या है, बड़ी मशीनें, मजदूर, सड़क, रेल परिवहन आदि की आवश्यकता होती है। इन सभी के कारण वनोन्मूलन होता है और खनन के कारण बहुत सी जातियों को अपना स्थान छोड़कर भी कहीं और जाना पड़ता है। चारे और जलावन के लिए जो लकड़ी का प्रयोग किया जा रहा है महिलाओं के द्वारा, उसकी वजह से भी हमारे पेड़ पौधे और प्राणियों को काफ़ी नुकसान हो रहा है। तो मुझे आशा है कि ये वीडियो यानी कि हमारा प्रयास आपके लिए लाभदायक रहेगा। एटलीस्ट आपको ये तो याद रहेगा अब कि आपको प्रश्न को कैसे लिखना है। Thank you so much, have a nice day, good luck बेटा।